तो हेलो गाइस, मैं पवन चौधरी। आज की इस वीडियो के अंदर सर्वे की है, उस सर्वे के मुताबिक आपको पूरा नॉरसेट का जो मेन एग्ज़ाम हुआ था उसकी एक्सपेक्टेड CUT-OFF बताने वाले हैं। जी हाँ, आपको लगभग बता देंगे, बाकी एकदम एग्जैक्ट CUT-OFF होती नहीं है, कोई बता ही नहीं सकता, कुछ पता भी नहीं चलता। जो यहाँ पे अपन CUT-OFF बताएंगे वो एक सिंपल से तरीके में बताएंगे ताकि आपको अच्छे से मतलब परसेंटेज फलाना ढिमकाना परसेंटाइल नंबर क्वेश्चन निकालने की ज़रूरत ही ना पड़े। आपको सीधा सा टारगेट बताएंगे, सीधी सी जानकारी देंगे, जिससे आपको hundred one percent most of candidates को तो पता ही होगा कि मेरे इतने ये हो रहे हैं, तो आप उस हिसाब से आंकड़ा लगा सकते हो। उसके अनुमानित CUT-OFF जो है इक्का दुक्का आगे पीछे हो सकती है, थोड़ी बहुत इंटरफेयर हो सकता है, बाकी ज़्यादातर इसके अंदर बदलाव आने के चांसेस बिल्कुल से रेयर हैं। क्योंकि ये जो CUT-OFF है ये आपने NORCET 7 के जिस कैंडिडेट ने मेन एग्ज़ाम दिया था उन्हीं की सर्वे और उन्हीं के फीडबैक के अनुसार जो है ये cut off expected cut off बनाई जा रही है। CUT-OFF बनाएंगे या बताएंगे आपको, उससे पहले एक चीज़ बता देते हैं, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना और वीडियो को लाइक कर देना, और यार मित्र जो है आपके जिसने मैंने एग्ज़ाम दिया था उसको शेयर कर देना ताकि पता चल सके उनके क्या बन रहा है, आपका क्या बन रहा है। ओके, तो इसका बेसिक से अपन शुरू करेंगे। ओके, तो NORCET 7 Main Exam की जो है एक्सपेक्टेड CUT-OFF है, ये फाइनल नहीं है। आपका अपना ओपिनियन हो वो बता सकते हो, या कमेंट बॉक्स के अंदर आप अपना जो रिकॉर्ड है आपका जितना भी बन रहा है वो हमें बाद में बता देना। मैं शुरू करूंगा CUT-OFF, उससे पहले आपको बेसिक जानकारी दे देता हूं नॉरसेट से संबंधित। प्री एग्जाम के अंदर क्वालिफाई तो लगभग पैंतीस हज़ार स्टूडेंट हुए थे, बट इनको जितनी पोस्टें थी उससे पाँच गुना ही कैंडिडेट मेन एग्जाम के अंदर लेने थे, तो इन्होंने पास किए थे प्री के अंदर अठहत्तर सौ उनतीस जो ऑन मेरिट स्टूडेंट्स थे उनको इन्होंने मेन एग्जाम के लिए बुलाया था। यानी मेन एग्जाम के अंदर अभी आ, ये स्टूडेंट बुलाए गए थे, इनमें से एबसेंट जो रहे वो चीज़ अलग है, बाकी अट्ठाईस अठहत्तर सौ उनतीस स्टूडेंट मेन एग्जाम के अंदर बैठे थे, जिसके अंदर मेन बैठे मेन में बैठे थे। इससे ये स्टूडेंट कितनी सीटों पे बैठेंगे, चौदह सौ सत्तासी या मैं पंद्रह सौ सीटें की बात करूं तो टोटल नॉरसेट के अंदर जो सीटें हैं वो चौदह सौ सत्तासी हैं। अब जो मेन के अंदर आपका एग्ज़ाम हुआ था उसके अंदर एक सौ साठ क्वेश्चन आए थे और वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग थी। ये तो आपको बेसिक पता है, जो पहली बार एग्जाम दे रहा है वो उनको भी पता होगा कि एक सौ साठ क्वेश्चन आए थे, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग थी। बस आपको अगर इतना पता है ना तो डेफिनेटली आपका जो CUT-OFF हम बताएंगे वो कैलकुलेट करने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, वीडियो के साथ में पता चल जाएगा कि मेरा एवरेज कहाँ तक जा रहा है। ओके, चलिए अब टोटल सीट अब अगर कैटेगरी वाइज बताएं आपको तो देखिएगा, जनरल कैटेगरी की पाँच सौ दस सीटें थी, ओबीसी की चार सौ बत्तीस सीटें थी। ये सीटें हैं, CUT-OFF नहीं है, CUT-OFF अभी बता देंगे। और ईडब्ल्यूएस की दो सौ इक्कीस सीटें थी, एससी की दो सौ तेईस और एसटी की एक सौ एक। ये पहले का आंकड़ा, जो भी चीज़ें थी, जो बातें थी वो थी।
अब बताते हैं CUT-OFF. आप जनरल से हो, ईडब्ल्यूएस से हो, एसटी, ओबीसी, एससी, कोई सी भी कैटेगरी से हो, मेल फीमेल हो, वेरी करता है। आपको 80% रिजर्वेशन है फीमेल को, 20% मेल को है, तो उसके हिसाब से फीमेल की CUT-OFF इससे कम जाएगी। बट मैं मेल फीमेल नहीं बताऊंगा, मैं रैंडमली बताने की कोशिश करूंगा। और जो मैं CUT-OFF बता रहा हूं, अभी जो CUT-OFF बता रहा हूं, अगर इस CUT-OFF के कैटेगरी के अंदर या इस कटघरे के अंदर या इतने नंबर के अंदर कोई भी फीमेल आती है तो उनका तो डेफिनेटली 101% हो जाना है। जो हम CUT-OFF अभी बता रहे हैं ये मैक्सिमम CUT-OFF के तौर पे बता रहे हैं। ये एक तरीके से मैं ऐसे बोलूँ कि जो 20% के अंदर कैंडिडेट आ रहे हैं, यानी मेल कैंडिडेट की CUT-OFF है, एक तरीके से वो ही बता रहे हैं। चलिए एक्सपेक्टेड CUT-OFF बता रहे हैं। आपको CUT-OFF के अंदर ध्यान क्या देना है, देखिएगा यहाँ पे दे रखा है category with total number of right question. देखिएगा मैं कैटेगरी हो गई जनरल, टोटल जो 160 क्वेश्चन थे उनमें से आपके अगर आपके कितने सही हों तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो सकता है। मैं सीधा सा इतना आपका 160 क्वेश्चन आया, यार मित्रों के साथ आप डिस्कस किया होगा कि यार मेरे तो काट पीट के 110 बन रहे हैं, 105 बन रहे हैं, 107 बन रहे हैं, डिस्कशन किया था ना, या आइडिया होगा बड़ा बड़ा कहीं से मैच किया होगा, किसी के साथ डिस्कस किया है तो पता चल गया होगा बड़ा बड़ा आंकड़ा कि मेरा 105 110 के बीच में या 98 90 कितना है, काट पीट के 1/3 छोड़ के। ओके, तो अगर आपके काट पीट के 108 से 113 क्वेश्चन अगर सही बन रहे हैं जनरल कैंडिडेट के, जो भी मेल कैंडिडेट हैं जनरल के 108 से 113 जिसके भी क्वेश्चन सही हो रहे हैं, यहाँ पे लगा रखा है 108 से 113 एमसीक्यूज। आप परसेंटाइल को छोड़ो, आप परसेंटेज को छोड़ो, क्वेश्चन याद रखो, डेफिनेटली क्वेश्चन से ही परसेंटेज बनेंगे। परसेंटाइल जाता है, टॉपर रहता है उसको 100% मान लिया जाता है, तो 100 नंबर वाला टॉपर रहे, जरूरी नहीं 100 क्वेश्चन वाला टॉपर रहे जिसके 100 सही हो। बाकी आपको ये सोचना है, अगर आप जनरल के मेल हो, अगर आपके 108 से 113 क्वेश्चन सही हो रहे हैं काट पीट के, तो आपका चांस है कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाए, दूर दराज हो जाए, बट हो जाए। नेक्स्ट बात करते हैं ओबीसी। ओबीसी जो मेल कैंडिडेट्स हैं उनकी एवरेज ये मेरिट है, तो 105 से 110 क्वेश्चन जिसके सही बन रहे हैं काट पीट के 1/3 करके। कोई बोलता है सर मैं 140 करके आया था, बट मेरे को लग ऐसा रहा है कि मेरे आ, जो 25 क्वेश्चन गलत हो गए, तो 25 क्वेश्चन की नेगेटिव मार्किंग कितनी हुई, 3 का भाग दो 25 के अंदर, एक तीन तीन, दो तीन छः, तीन तीन नौ, चार तीन बारह, पाँच तीन पंद्रह, छः तीन अठारह, सात तीन इक्कीस, आठ तीन चौबीस, तो 8 क्वेश्चन एवरेज गलत हो गए। ओके, 25 ये हो गए, 8 ये हो गए, कितने हुए टोटल 28 और 30 और 33 क्वेश्चन हुए, और 140 आप करके आए थे, 140 में से 33 निकाल दो, कितने बच गए 107, यानी आपका कौन सी में है 140 करके आए थे, 25 गलत थे, तो आपके कितने बन रहे हैं सही क्वेश्चन 107, मतलब ओबीसी वाला 107 अपनी मेरिट के अंदर आ रहा है, है ना। ऐसे आपको एवरेज अपना क्वेश्चन निकाल लेने हैं। एवरेज निकलेगा, आपसे भी डेफिनेटली सही नहीं निकलेगा क्योंकि आंसर की इनकी नहीं आई हुई है। तो जनरल की 108 से 113 क्वेश्चन, ओबीसी को 105 से 110 क्वेश्चन। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं कैटेगरी वाइज के अंदर ईडब्ल्यूएस की। तो ईडब्ल्यूएस के अंदर अठानवे से 103 क्वेश्चन जिसके काट पीट के आ, सही बच रहे हैं लास्ट के अंदर, उनका डेफिनेटली चांसेस हैं हंड्रेड वन परसेंट हो जाना चाहिए, क्योंकि आपने देखा होगा ईडब्ल्यू जनरल के बाद में ओबीसी की मेरिट रहती है, ओबीसी के बाद में रहती है ईडब्ल्यूएस की, और ईडब्ल्यूएस और एससी की मेरिट एवरेज सेम रहती है। आपने देखा होगा एससी से कभी तो नीचे भी आ जाती है ईडब्ल्यूएस वाली वाली ईडब्ल्यूएस और एससी इनकी मेरिट एवरेज लगभग सेम रहती है, इक्का दुक्का परसेंट ऊपर नीचे होती है। पुराना रिकॉर्ड आप देख लेना चाहो तो। तो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के अठानवे से 103 क्वेश्चन जिसके सही हो रहे हैं उनका होने के चांसेज हैं। एससी की बात करते हैं तो छियानवे से 100 क्वेश्चन जिनके सही हो रहे हैं काट पीट के, उनका होने का चांसेज है मेन एग्जाम के अंदर फाइनली जो आपका सिलेक्शन कहीं भी कोई भी एम्स मिले या दूर दराज मिले, चांसेज हैं। नेक्स्ट है एसटी। एसटी कैटेगरी के अंदर जिसके 90 से पचानवे क्वेश्चन सही बैठ रहे हैं काट पीट के, वन थर्ड से नेगेटिव मार्किंग से जितने आपने किए हैं वो नेगेटिव हटा दो, फिर नेगेटिव की वजह से जो सही क्वेश्चन आपके कटे हैं वो काट दो, उसके बाद जो क्वेश्चन बचते हैं वो हमने ये क्वेश्चन बताए हैं आपको। इतने इतने क्वेश्चन अगर आपके सही बैठते हैं या आ जाते हैं काट पीट के तो आपका चांसेस हैं कि हाँ कॉन्ग्रेचुलेसन वाली बात यहाँ पे आने की पूरी पूरी संभावना है। ओके, बाकी तो फाइनल जो रिजल्ट आता है उसी के ऊपर डिपेंड करता है अपन कौन होते हैं मेरिट बनाने वाले। बाकी अनुमानित यही है क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का सर्वे या जिसने भी आ, पेपर दिया है उनको पता करके पूछ करके पेपर का लेवल कैसा था पता करके, ये बहुत सारी चीज़ें जो है यूट्यूब अपन कम्युनिटी पोस्ट के अंदर डाल करके सर्वे किया एक तरीके से, तो वहाँ से ये डाटा आए हैं। और हमारे कुछ और भी जो यार मित्र जिसने भी एग्ज़ाम दिया था उनसे शेयर करके ये जो डाटा कलेक्ट करे गए हैं, एवरेज यही रहेगी मेरिट। ओके, ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो सकता है, बाकी नहीं होगा। ओके, वीडियो को सेव कर लेना, जब भी CUT-OFF वगैरह आएगी तो आप डेफिनेटली अगर मैच कर सकते हो तो कर लेना, बाकी इतना आपको फुर्सत नहीं है, आपको तो नौकरी लगने से मतलब है। बाकी जिसको ये CUT-OFF के अंदर नहीं आ रहे हैं उनको भी टेंशन नहीं लेना, हो सकता है मेरिट से कम भी रह जाए और ज़्यादा भी हो जाए। बाकी लेवल हमने आपको बता दिया कि इसकी नियर बाई रहेगी, थोड़ा सा कम भी हो सकता है, थोड़ा सा ज़्यादा भी हो सकता है। ओके, तो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल पे नहीं सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पे like share subscribe our YouTube channel SP Choudhary nursing officer. और मैं पवन चौधरी आपको जो भी अपडेट इन्फॉर्मेशन आता है सबसे पहले ऐसे ही देते हैं, क्योंकि आप इतना जो है हमें सपोर्ट करते हो और ऐसे ही सपोर्ट करते रहना, हम डेफिनेटली कोई ना कोई अपडेट जो भी रहेगा वो सबसे पहले आपके लिए लेके आते रहेंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही। वीडियो को कर देना लाइक और यूट्यूब चैनल जो है अपना इसको सब्सक्राइब कर लेना। और ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर नीचे इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप, टेलीग्राम सबके लिंक दिए हुए हैं, वहाँ से हमारे साथ जुड़ जाना, वहाँ पे ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी। ओके, तो आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही। Thank you, bye bye.